अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking with Benazir. मैं बेनज़ीर हूँ और अगर आप सिंपल और आसान रेसिपीज़ ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आप हमारी रेसिपीज़ इंशाअल्लाह बहुत पसंद करने वाले हैं।
Cooking with Benazir, सिर्फ जायका नहीं जज्बात भी।
अस्सलाम वालेकुम। आज हम पुरानी दिल्ली स्टाइल का दानेदार mutton korma बनाएंगे, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। मटन हमने लिया है सवा किलो, यानी कि एक किलो और 250 ग्राम। अच्छी तरह से धोकर सुखाया। दो टेबलस्पून भरकर हम मटन में अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाएंगे। दो टेबलस्पून भरकर धनिया पाउडर, पीली मिर्च का पाउडर, ये हम one and half teaspoon use कर रहे हैं। पुरानी दिल्ली स्टाइल के मटन कोरमे में पीली मिर्च का पाउडर डाला जाता है। वैसे अगर आपके पास नहीं है तो आप रेगुलर लाल मिर्च पाउडर डाल दें, तीखी वाली। कश्मीरी मिर्ची पाउडर, ये हमने वन एंड हाफ टी स्पून यूज़ किया है कलर के लिए। गरम मसाला पाउडर एक teaspoon, one and half teaspoon के आसपास नमक, दस से बारह काली मिर्चें, एक टुकड़ी दालचीनी, पाँच से छः लौंग, सात से आठ हरी इलायची और दो बड़ी इलायची, एक टीस्पून भरकर ज़ीरा। हमने 250 ग्राम दही लेकर उसे अच्छी तरह से बीट कर लिया। एक चीज़ का ख्याल रखना है, दही ज़्यादा खट्टी ना लें। खट्टी दही लेंगे तो कभी-कभी मटन गलता नहीं है, तो मीठी और ताज़ी दही लें। 250 ग्राम में से हम 200 ग्राम के आसपास डाल देंगे, थोड़ी सी बचा कर रखेंगे, तकरीबन 50 ग्राम्स के आसपास हमने बचा ली। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाएंगे और इसे कवर करके मैरिनेट होने देंगे एक घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। अगर मैरिनेट करेंगे तो बेहतर टेस्ट आएगा। मटन को हमने रख दिया मैरिनेट होने के लिए। कुछ मसाले बनाएंगे, खुशबूदार मसाले कहते हैं जिसे। दो बड़ी इलायची, इनके हमने बीज निकाल लिए हैं, सिर्फ बीज यूज़ करने हैं हमें। एक छोटा पीस जायफल, ये एक चौथाई जायफल के आसपास है। जावित्री का फूल, ये हमने आधा फूल यूज़ किया है। और सात से आठ हरी इलायचियाँ, इनका हमें एक पाउडर बनाकर रेडी करना है। मसाले को हमने ग्राइंड कर लिया है। हमने एक कप तली हुई प्याज ले ली है। अगर आपके पास ये नहीं है रेडीमेड तो आप तीन बड़े प्याज लेकर उन्हें फ्राई करके तली हुई प्याज रेडी कर लें। हमें इन्हें मिक्सर में डालना है और बस एक ही बार मिक्सर चलाना है, यानी कि इसे हमें दरदरा रखना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है।
इस तरह से हमें इसे दरदरा सा क्रश करना है। हमने जो दही बचा कर रखी थी तकरीबन 50 ग्राम्स के आसपास, उसमें तली हुई प्याज का हमने जो मिक्सचर बनाया है वो डाल देंगे। जो मसाला ग्राइंड किया है उसे भी मिला देना है। थोड़ी अदरक के जूलियंस डालेंगे और हम इसमें थोड़ा केवड़ा वाटर भी मिलाएंगे, एक टीस्पून के आसपास केवड़ा वाटर। इन्हें मिक्स करके हम एक साइड पर रेडी रख लेंगे। आप समझ जाएं कि कोरमा रेडी हो चुका है क्योंकि बहुत सारी तैयारियां हो गई हैं। अब सिर्फ फटाफट से पकाना ही है। हमारी हमेशा ये कोशिश रहती है कि हम आसान से आसान तरीके से आपको रेसिपीज़ बताएं ताकि कम से कम वक्त में आपकी रेसिपीज़ तैयार हो जाए, बेहतरीन से बेहतरीन। तो बस इस तरह से ये रेडी कर लें, मटन को मैरिनेट कर लें और फिर आप काफ़ी सारे बाकी के काम कर सकती हैं। एक घंटे के बाद हम इसे बनाएंगे और आप देखेंगे बड़े आसान तरीके से ये रेडी हो जाएगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। हमने पाँच से छः टेबलस्पून ऑयल गरम किया है एक प्रेशर कुकर में, उसमें हम घी भी मिलाएंगे दो से तीन टेबलस्पून। वैसे कोरमे की ऑथेंटिक रेसिपी घी में ही बनाई जाती है, आप चाहें तो सौ से डेढ़ सौ ग्राम घी यूज़ करके उसमें भी बना सकते हैं। हम दोनों मिक्स करके बनाना पसंद करते हैं। ऑयल और घी अच्छी तरह से गर्म होने के बाद हम इसमें मैरिनेटेड मटन डाल देंगे। फ्लेम को हमने हाई रखा है, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करके दो से तीन मिनट पकाया। फिर हम इसे गलाने के लिए रख देंगे। प्रेशर कुकर का लिड हमने बंद किया। हम इसे गलने के लिए रखेंगे, एक विसल तक पकाएंगे हाई फ्लेम पर। बाद में दस से पंद्रह मिनट लो फ्लेम करके पकाएंगे मटन के गलने तक। आप अपने हिसाब से टाइमिंग्स को एडजस्ट करें, जिस तरह आपका प्रेशर कुकर और फ्लेम है वो हिसाब से। हमने इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं किया है। मटन अपने ही जूसेस में और दही के पानी में गल कर तैयार हो जाएगा। वैसे purani Dilli style mutton korma जब बनाते हैं हम तो उसे नॉर्मल बर्तन में बनाया जाता है, किसी भी वेसल में, प्रेशर कुकर में नहीं बनाया जाता। लेकिन आजकल की फास्ट लाइफ के हिसाब से हम इसे प्रेशर कुकर में बनाते हैं ताकि टाइम की बचत हो। वैसे आप चाहें तो नॉर्मल बर्तन में भी बना सकते हैं, उसमें गलने में मटन को टाइम लगेगा, कम से कम एक घंटा हमें मटन को पकाना है तब जाके वो गलेगा। प्रेशर कुकर का लिड हमने खोल दिया, मटन को चेक किया, मटन बहुत अच्छी तरह गल गया है। फ्लेम हाई करके अच्छी तरह से भूनेंगे। पाँच से सात मिनट अच्छी तरह से हमने मटन को भूना, इसे चलाते रहे हम। ये जो मसाला हमने तैयार किया है जिसमें दही है, मसाले हैं, अदरक है, वो हम मिला देंगे। साथ में हम एक कप के आसपास पानी भी मिलाएंगे। फ्लेम को हाई रखेंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से हमने मिक्स किया, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है।
और बहुत अच्छा कोरमा बनकर तैयार हुआ है। फ्लेम पर हमने इसे बॉईल होने दिया दो से तीन मिनट। बाद में हम लो करके चार से पाँच मिनट पकाएंगे ताकि सारे मसाले आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। पाँच से छः मिनट हमने पकाया और फिर फ्लेम को बंद कर दिया है। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है और बहुत अच्छा कोरमा बनकर तैयार हुआ है। सर्व करते हैं।